दोस्तों आज में आपके लिए प्राचीन समय के पांच सबसे खतननाक जानवर लेकर आया हूँ जो हमारी धर्ती पर राज करते थे जिने देखने के बाद आप सोचोगे कि अच्छा हुआ ये जानवर विलुप्त हो गए मेगलानिया ये विसाल चिपकली 30,000 करोड साल पेले धर्ती पर रहती थी जिसकी साइस 25 फिट तक हुआ करती थी जिसका बोजन बड़े जानवर थे इसे प्राचीन समय का सबसे खतननाक जीव माना जाता था जो अपने सामने आने वाले किसी भी जिन्दा जीव को पलबर में म जाइन्ट स्पाइडर वेग्यानिकों को कई मादीपो पर डाइनासौर के समय में विसाल मकडियों के होने के सबूत मिले जो नॉर्मल साइस की मकडियों से काफी बड़ी साइस के हुआ करते थे जो जादा तर अंधेरे में रा करते थे जैसे कि अंधेरी गूफा या फिर गना जंगल जिसके जाल हर तरफ फैले हुए रहते थे हलांकि इनके बारे में कोई पुकता सबूत अभी तक नहीं मिले इसमाईलो डॉन ये जानवर साउथ अमेरिका के आसपास की इलाकों में रहता था जो सेर के जैसा लगता था जिसके दो बड़े दात बाहर निकले हुए होते थे जो इसके सिकार को पकड़ने और खाने में उनकी मदद करते थे ये जुराशिक समय का सबसे फुर्तिला जानवर हुआ करता था जिससे भिड़ने के बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था एंट्रियू सर्चस वेक्यानिक की माने तो ये जानवर करोडो साल पहले ल जानवर के आराम से दो टुकड़े कर देता था पल मोनो इसकोर्पियस इस बिच्चू की साइस इंसानों से काफी बड़ी हुआ करती थी जिसके कंकाल हाली में स्कोटलेंड की पाड़ियों की नजदीक मिले सोचो अगर छोटी साइस के बिच्चू इतने खतननाक होते हैं तो बड़ी साइस के बिच्चू तो इंसानों का धरती से सफाया कर देते जिनका धरती से लुप्त होना इंसानों के लिए अच्छी बात थी दोस्तों क्या मुझे अगला वीडियो भूतों पर या फिर जानवरों पर बनाना चाहिए कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो की नीचे एक लाल बटने उस पे क्लिक कीजियो सब्सक्राइब कीजिये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्ली सब्सक्राइब करना न भूले